हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं। तो आप सभी को जैसे कि पता होगा जो एसजीपीजीआई में Sister Grade 2 और जो उसके साथ, अ, तीन वैकेंसीज और रिलीज की गई थी एसजीपीजीआई की तरफ से, तो उसका जो नोटिफिकेशन आया था आपने सभी ने एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लिया होगा। तो उसकी जो एग्जाम डेट है और जो एग्जाम सिलेबस है वो रिलीज कर दिया गया है एसजीपीजीआई की तरफ से। तो कल इवनिंग के टाइम पे जो है ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S G P G I M S dot O R G, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर जब आप जाओगे तो वहां पर जो रिक्रूटमेंट, रिक्रूटमेंट और एडमिशन वाला जो सेक्शन आता है वहां से आप ये नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। बाकी ये मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी भेज दूंगा, तो टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर रखा है, वहां से जाके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। और ये फाइल आपको वहां पर जो टेलीग्राम ग्रुप का जो फाइल सेक्शन होता है वहां पर आपको ये मिल जाएगी, वहां से भी आप इसको डाउनलोड करके चेक कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो वैकेंसीज थी वो थी आपकी Sister Grade 2 की, टेक्नीशियन की जिसमें रेडियोलॉजी टेक्नीशियन थे, और मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट और जूनियर मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट, ठीक है। तो ये एडवर्टाइजमेंट नंबर जो था वो आई फिफ्टी ए था, ठीक है, मतलब आई फिफ्टी ए, बी, सी और डी, ओके, मतलब, अ, ए, बी, डी और ई, ये चार मतलब एडवर्टाइजमेंट नंबर थे। तो इनकी, इनका जो नोटिफिकेशन है वो आ चुका है कल वेबसाइट पर, जिसमें आपका एग्जाम डेट और कंप्लीट एग्जाम सिलेबस बताया गया है। बाकी ये जो फिफ्थ वाली वैकेंसी है ये इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर अलग था, हम सिर्फ जो है Sister Grade 2 और बाकी जो तीन है टेक्नीशियन, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट और जूनियर मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट, उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज तो यह है कि date of examination has been fixed as twentieth June 2022, ठीक है। तो 20 जून 2022 जो है वो आपकी एग्जाम डेट है, यानी कि एग्जाम जो है आपका नजदीकी है, ऑलमोस्ट आपके पास 20 दिन ही अभी बचे हुए हैं, ठीक है। तो अभी के हिसाब से देखें तो सिर्फ आपके पास 20 दिन है आपके एग्जाम में। The admit card for the same will be, uh, made available for download soon. The candidate should regularly check the SGPGI website for updates with regard to the same, ठीक है। तो इसकी जैसे एडमिट कार्ड का कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो उसके बारे में मैं अपडेट दे दूंगा, जैसे मैंने आपको प्रीवियसली भी बोला था। तो डेट जैसे आई तो मैंने आपको अभी अपडेट दे दिया है, तो वैसे ही जैसे एडमिट कार्ड का कोई नोटिफिकेशन आएगा तो उसके बारे में मैं आपको बता दूंगा। The syllabus for the examination is being published on the SGPGI website as approved by the competent authorities, ठीक है। तो यहाँ ये जो है ये सिलेबस दिया गया है। तो पहला जो है Sister Grade 2 के बारे में देख लेते हैं। तो इसमें लिखा हुआ है the syllabus for the written examination will be based on the syllabus और curriculum of diploma in general nursing and midwifery या बीएससी नर्सिंग, ठीक है। तो जीएनएम और जो बीएससी नर्सिंग है उसके सिलेबस के, उसके करिकुलम के अकॉर्डिंग ही जो है वो आपका Sister Grade 2 का सिलेबस रखा गया है। डिस्क्रिप्शन ऑफ सिलेबस यहाँ पर दिया है, जैसे कि बेसिक साइंसेज इसमें पूछा जाएगा, न्यूट्रिशन एंड डाइटेटिक्स, साइकोलॉजी हो गया, मेंटल हेल्थ हो गया, साइकेट्रिक नर्सिंग हो गया, फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग हो गया, community health nursing, medical and surgical nursing, paediatric nursing, obstetrical nursing, principles of administration and supervision, education and trends in nursing, ठीक है। तो ये आपके सिलेबस के टॉपिक्स दिए गए हैं। क्वेश्चन पेपर का जो पैटर्न है वो कुछ इस तरीके से रहेगा कि जो जनरल इंग्लिश है वो आपका 10 मार्क्स का होगा, जनरल नॉलेज 10 मार्क्स का पूछा जाएगा, रीजनिंग 10 मार्क्स की होगी और मैथमेटिक्स एप्टीट्यूड जो है वो आपका 10 मार्क्स का होगा। तो 40% जो आपका सिलेबस है, मतलब जो 40% आपका जो एग्जाम है वो आपका जनरल चीजों से पूछा जाएगा, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड। और जो 60 मार्क्स का आपसे पोर्शन, पोर्शन जो पूछा जाएगा एग्जाम में वो आपका सब्जेक्ट रिलेटेड होने वाला है हर पोस्ट के लिए, ठीक है। रेडियोलॉजी टेक्नीशियन के लिए भी, मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी के लिए भी और जूनियर मेडिकल लैब टेक्नीशियन के भी, ठीक है। तो इन चारों के लिए एग्जाम पैटर्न इसी तरीके से रहेगा। आप स्क्रीन पर जो सिलेबस देख भी सकते हो, बाकी सिलेबस को आप डाउनलोड करके या तो टेलीग्राम ग्रुप से कर लेना या फिर जैसे मैंने वेबसाइट पर बताया उस तरीके से आप जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर सब्जेक्ट के मतलब टॉपिक्स वगैरह दिए गए हैं। बाकी जो जनरल चीजें जो पूछी जाएंगी उनका सिलेबस यहाँ पर नीचे अटैच किया गया है। जैसे जनरल एप्टीट्यूड में आपसे रीजनिंग जो भी पूछी जाएगी, रीजनिंग के टॉपिक्स यहाँ पर दिए गए हैं, तो आप इन टॉपिक्स को जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसी तरीके से जीके में जो है क्या क्या पूछा जाएगा वो सारी चीजें यहाँ पर दी हैं कि general awareness of the environment हो गया, question will be also design to test the knowledge of current events, तो करंट इवेंट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ज्योग्राफी, कल्चर, इकोनॉमिक्स और general policy, scientific research, history, ये सारी चीजें आपसे जीके वाले पोर्शन पूछी जाएंगी। मैथमेटिक्स एप्टीट्यूड में यहाँ पर टॉपिक्स दिए गए हैं, ठीक है। जो जनरल टॉपिक्स होते हैं मैथमेटिकल एप्टीट्यूड के वो सब यहाँ पर पूछे जाएंगे। और उसी तरीके से जनरल इंग्लिश का सिलेबस भी यहाँ पर दिया है, तो ये आप जो है अच्छे से इसको चेक कर सकते हैं। और बाकी जो डिटेल सिलेबस है, जैसे अभी हमने डिस्क्रिप्शन ऑफ सिलेबस देखा था तो उसका जो डिटेल सिलेबस है वो भी इसमें साथ में अटैच किया गया है। जैसे बेसिक साइंसेज में आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा तो उसके सारे जो टॉपिक्स हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं। न्यूट्रिशन और डाइटेटिक्स से में, में जो है क्या पूछा जाएगा, ये सिस्टर ग्रेड 2 की मैं बात कर रहा हूँ, तो जो वहां पर टॉपिक्स ब्रीफ में दिए गए थे उनका कंप्लीट सिलेबस यहाँ पर दिए गए। जैसे एफ ओ एन हो गया, फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग, तो उसके क्या क्या टॉपिक्स पूछे जाएंगे, जैसे आपका describe nursing as a profession, scope, etiquettes and ethics, ठीक है। फिर उसका फर्स्ट एड ट्रीटमेंट हो गया, तो ये सारे टॉपिक्स आपको डिटेल में यहाँ पर दिए गए हैं। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के टॉपिक्स दिए गए हैं। उसके बाद Sister Grade 2 के ये जो और जो बचे हुए टॉपिक है वो यहाँ पर हो गए हैं। उसके बाद अगर हम बात करें रेडियोलॉजी टेक्नीशियन के, तो उनके जो कंप्लीट टॉपिक्स डिटेल वाइज जो दे रखे हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं, क्लियर है। और उसके बाद जो है थर्ड वाला आपका जो हो गया रेडियोग्राफी फोटोग्राफी उसी का है, ठीक है। और इसी तरीके से जो आपका मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट का भी दिया गया, यहाँ पर दिया गया, मेडिकल लैब, लैब टेक्नीशियन का भी यहाँ पर दिया गया है। उसी तरीके से जब आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको जो है जूनियर मेडिकल लैब टेक्नीशियन का भी सिलेबस मिल जाएगा, ठीक है। वो भी मैं आपको नीचे जाकर दिखा देता हूँ, ये लिखा हुआ है junior medical lab technician annexure 4, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कंप्लीट सिलेबस टॉपिक वाइज दिया गया है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसके अकॉर्डिंग जो है अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं। और वैसे आप प्रिपरेशन अपनी कर ही रहे होंगे, बाकी ये टॉपिक्स देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि सिलेबस जो है वो क्या है और सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आप सारी चीजें पढ़िए, ठीक है। क्योंकि आपकी बुक्स में तो काफी ज्यादा कुछ दिया होगा, लेकिन सिलेबस में जो कंप्लीट डिटेल टॉपिक्स आपको दिए गए हैं इसमें जो आपका पोर्शन है जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई करा है तो उस पोस्ट का सिलेबस आप प्रिंट करवा के उन टॉपिक्स को जो है पढ़ सकते हैं, वहां से देख देख के कि आपका जो टॉपिक है कौन सा यहाँ पर पूछा जा रहा है। क्लियर है? तो ये कंप्लीट सिलेबस की बात हो गई और एग्जाम डेट की यहाँ पर बात हो चुकी है और हमने एग्जाम पैटर्न की बात कर ली। ठीक है, तो तीनों चीजें हमने कवर कर ली। अब इसका एडमिट कार्ड का जैसे ही अपडेट ऑफिशियल वेबसाइट पर आएगा मैं आपको तुरंत अपडेट कर दूंगा और उसके बाद आप जो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और फिर ट्वेंटी जून को जो है आपका एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट करवाया जाएगा। क्लियर है? तो I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज इसको जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। इनकेस कोई डाउट होता आपको तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्टली भी मैसेज कर सकते हो। ओके, इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो भी मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है। ठीक है, और चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। Okay, so thank you and have a nice day.